Year 2020 में एक्जाम का पोस्पोन होना एक तरीके का ट्रेंड बन चुका है लेकिन अभी CGPAC की तरफ से एक ख़वर आ रही है जिसमें इन्होंने एक स्किल टेस्ट जो ये कंड़क कर चुके थे उस एक्जाम को ही कैंसिल कर दी, निरस्त कर दी इस रीजन से हुआ है, चलिए डीटेल्स में देखते हैं जॉब पिंग में ना सिर्फ आपको लेटेस्ट जॉब इंफॉर्मिशन मिलती है इन फैक्ट इन रेक्रूट्मेंट एक्जाम को क्लियर करने के लिए आपको जिन भी रिसोर्स के रिक्वार्मेंट है वो सब कुछ आपको यहीं चैनल पर मिलेगा अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्क्राइब नहीं किया तो प्लीज कंसीडर सब्क्राइबिग जैसा कि आप देख रहे हैं हम CGPSA के होम पेज पे हैं और यहां पर अगर आप देख पा रहे होंगे बड़ी ही छोटे छोटे अक्षरों में यहां पर इन्होंने लिखा हुआ है नोटिफिकेशन फॉर कैंसलेशन ऑफ स्किल्टेस्ट हेल्ड ऑन 31, 2020, AG3, AG3 Backlog, Stenographer, Stenotypist तो इन्होंने एक नोटिफिकेशन पब्लिश किया है जिसमें इन्होंने कॉशल परिक्षा स्किल्टेस्ट जो इन्होंने 30 जनवरी 2020 को लिया था कि इसके लिए Assistant Grade 3, Assistant Grade 3 Backlog, Stenographer और स्किल्टेस्ट के लिए इन्होंने skill test लिया था और ये skill test को cancel करना पड़ गया है मतलब ये exam दुबारा से हो गया skill test आपको दुबारा से लेना पड़ेगा कौन सा exam है इसके बारे में मैं पहले आपको बता देता हूँ फिर हम ये cancellation का जो notice आया है वो देखेंगे और reason क्या है ये भी जानेंगे तो ये जो exam है ये actually में है 2018 में जो exam होना था ये आप देख सकते हैं यहाँ पे online application की जो date शुरू होई थी 24 January 2018 से लेकर के 12 February 2018 तक इसमें apply करना था अलग-अलग post में ये recruitment होनी थी जिसमें मैंने आपको बताया कि वो 4-5 post थी जो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे जो skill test जिन post के लिए requirement थी वो सारे post को यहाँ पे दिया हुआ है और इसी के लिए skill test conduct किये थे जिसको इनको cancel करना पड़ गया है तो cancel करना क्यों पड़ा है इसका reason हम देख लेते हैं यह आप देख सकते हैं यही वो page है various post of cgpc 2018 2018 को यह post आया था और अभी तक इसका completion नहीं हो पाया है तो बहुत खराब इसी थी थी अच्छा ये जो cancellation है इसका reason जो common reason अभी तक जिन reason से सारे exam postpone होते आ रहे हैं उस reason से cancel नहीं हो रहा है चलिए अब मैं ज़्यादा इदर दर की बात नहीं करता हूँ सीथे notification open करते हैं और देखते हैं कि यह reason क्या है इसके cancel होने का जैसा कि आप यहाँ पर देख रहा है हमारे सामने cancellation notice याने निरस्तिकरण की सूचना जो है इस exam के लिए यह open होई है यहाँ पर लिखाया है कि दिनांग 31-2020, 30-01-2020 को आयोजित, सहायक grade 3, backlog, stenographer grade 3, stenotypist एवं सहायक grade 3 के कौशल परिक्षा निरस्तिकरण के संबंध में cancel करना पड़ गया है और दुबारा से होना होगा इस exam को क्योंकि यह cancel हो गया है तो दुबारा करना ही पड़ेगा इनको तो चलिए देखते हैं आगे details यहां पर जो परिक्षा कंड़क कराई गई थी उस समय पर बहुत सारे अभजरतियों ने परिक्षा की कारेपणाई के संबंध में आयोग से शिकायद की है और उसके बाद आयोग ने जब जाज की तो फर्म ने भी अपनी गलती मानी या जो भी वहां पर प्रोब्लम हुई उसको accept किया है तो उस base पे फिर ये skill test जो है वो पूरी तरीके से invalid हो जाता है इसी लिए इस causal परिक्षा को निरस्त किया गया है देखें ये reason जो commonly जिसकी वज़ा से postpone हो रहा है इस साल वो reason नहीं है ये एक अलगी reason है यहां पर गल्ती हुई है और exam conduct करने में थोड़ी problem create हो तो पड़ा है निरास्त करना इसको CGPSE को अब बोल रहा है कि CGPSE कोशल परिक्षा की आगामी तिथी प्रिथक से जारी करेगा तो ये इन्होंने announcement कर दी है cancellation की लेकिन दुबारा कब होगा ये date इन्होंने भी mention नहीं की है इसका कारण जरूर अभी जो situation चल रही है वो हो सकता है हमारे social media handles पे और हमारे comments के through हमारे channel पे आपको सभी तरह की study materials और video lectures अवेलेबल है तो अगर आपने भी तक हमारे channel को subscribe नहीं किया है तो please subscribe ज़रूर कर लीजिएगा thank you for watching hope to see you in our next video till then take care guys